Welcome to all of you. I am back with my new recipe जिसका नाम है लौकी के कोफ्ते। पर उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल देसी क्वीन सब्सक्राइब करें। सब आइए देखते हैं इनके INGREDIENTES। यहाँ पर मैंने ली है लौकी, ग्रीन चिलीज़, बेसन जिसे हम ग्राम फ्लोर भी बोलते हैं, गरम मसाला, नमक, oil, chopped onions, onion ginger garlic paste, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर और हल्दी पाउडर। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ पर मैंने लौकी को इस तरह से ग्रेट कर लिया है। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी, गरम मसाला ऐड करूँगी और ग्रीन चिलीज़ ऐड करूँगी। यहाँ पर आप अपने ज़रूरत अनुसार ग्रीन चिलीज़ और नमक ऐड कर सकते हैं। इसे हमें ज़्यादा कड़वा नहीं करना है क्योंकि मैं जो अभी इसकी ग्रेवी बनाऊंगी उससे ये बहुत ही मीन्स बिटर हो जाएगा। यहाँ पर तीनों चीज़ ऐड करने के बाद मैं इसमें भुना हुआ बेसन ऐड करूँगी। बेसन ऐड करने के बाद हमें इसे बिना पानी के ही मिक्स करना है। अगर आपको ज़रूरत लग रही है तो आप पानी ऐड कर सकते हैं, वरना इसका लौकी का पानी छूटेगा और आप अपने आप ही इसे देखेंगे कि गीला हो गया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसकी BALLS बना रही हूँ। कोई एक परफेक्ट शेप देने की ज़रूरत नहीं है। BALLS बनाने के बाद सारी BALLS को डीप फ्राई करेंगे। इसे थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। जैसे ही ये नीचे से ब्राउन होने लगेगा हम इसे पलट देंगे। इसे दूसरी साइड ब्राउन होने तक इंतज़ार करेंगे। ये देखिए पूरी तरह से मेरी BALLS ब्राउन हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
प्लेट में निकाल रही हूँ। इसी तरह से सारी BALLS निकाल लेंगे। सारा ऑयल निकालने के बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल छोड़ के मैं इसमें अनियन डालूंगी। उसे गोल्डन ब्राउन होने तक वेट करेंगे। ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब मैं इसमें अनियन जिंजर गार्लिक पेस्ट डालूंगी। ज़रूरत अनुसार थोड़ा सा पानी डालूंगी। रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ, धनिया पाउडर, हल्दी। मसालों को मिक्स करेंगे और नमक ऐड करेंगे। नमक मैंने यहाँ पर थोड़ा ऐड किया है क्योंकि ऑलरेडी हम BALLS में ऐड कर चुके हैं। और जैसे ही मसाला भुनने लगेगा हम इसमें BALLS ऐड कर देंगे। BALLS मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है। उन्हें अच्छे से मसालों में मिक्स करेंगे और ग्रेवी को थोड़ा पतला करने के लिए पानी ऐड करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं, आप जितना पतला चाहते हैं। एक बात बताना चाहती हूँ, BALLS जब हम इसमें डाल देंगे तो ये इसमें पानी इसका सोखेगी, इसलिए आप जितना पानी रखना चाहते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा ही डालें। अब हम इसे पकाएंगे ढक के। आप चाहें तो खुला भी पका सकते हैं। जैसे ही इसमें बुलबुले छूटने लगेंगे ये रेडी हो जाएगी। ये देखिए लौकी के कोफ्ते रेडी हैं। आप इसे अच्छे से गर्मा गर्म सर्व करें। Thank you for watching my video and click on bell icon. Please subscribe my video. Thank you.